गाइज आज के इस video के अंदर मैं आपको एयरटेल सिम से रिलेटेड कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट कोड के बारे में बताने वाला हूं जो कि आपके डेली लाइफ में काम आएंगे। अब यहां पर मैं आपको Call forwarding से रिलेटेड बहुत सारे कोड के बारे में बताऊंगा। अगर आपके फ़ोन में Call forwarding एक्टिवेट है तो कैसे उन्हें डीएक्टिवेट कर सकते हैं, इसके बारे में रिलेटेड कुछ कोड मैं आपके साथ शेयर करूँगा, जिसकी मदद से आप एयरटेल सिम से रिलेटेड जितने भी Call forwarding के ऑप्शन होते हैं उनको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं हमारी आज की video को। चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर एंड आगे की प्रोसेस हम वहीं पर सीख लेते हैं।
दोस्तों आपकी स्क्रीन पे एक लिस्ट दिखाई दे रही है जिसके अंदर मैंने आपको ये बताया कि कौन से कोड किसके लिए यूज़ होते हैं, कितने प्रकार की Call forwarding होती है और उनके लिए किस प्रकार के कोड यूज़ किए जाते हैं। तो ये कुछ आपको आइडिया देंगे और इनका भी डेमो करके भी बताने वाला हूँ कि कैसे आप इन कोड को यूज़ कर सकते हो। तो इसको ज़रूर एक बार देख लेना। तो हम डेमो करने के लिए तैयार है। अब आपको क्या करना है, अगर आप अपने फ़ोन में Call forwarding एक्टिवेट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको इनमें से कोई भी नंबर यूज़ कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पहले वाला यूज़ करता हूँ स्टार टू वन स्टार एंड इसके बाद में आपको क्या करना है, आपका जो मोबाइल नंबर जिस पे आप Call forwarding करना चाहते हो वो वाला नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। अब ध्यान रखें यहाँ पर नंबर को ध्यान से टाइप करना है जिस नंबर पर आप Call forwarding करना चाहते हैं अपने एयरटेल नंबर की। उसके बाद में आपको यहाँ पर हैश दबा देना है और उसके बाद में जैसे ही आप इसे डायल करेंगे तो आपके फ़ोन पे आने वाली सभी कॉल उसके नंबर पे फॉरवर्ड हो जाएगी। तो ये जो पहला कोड है ये ऑल टाइप की जो कॉल है वो फॉरवर्ड कर देता है आपके उस नंबर पे। और ये डायल करने के बाद में आपको ऐसा मैसेज आएगा जिसमें दिखाएगा कि आपकी जो Call forwarding है वो अच्छे तरीके से एक्टिवेट हो चुकी है। अब हम यहाँ पर सीखेंगे कि कैसे आप ये चेक कर सकते हैं कि आपके फ़ोन के अंदर Call forwarding एक्टिवेट है या नहीं। तो अगर आप ये चीज़ चेक करना चाहते हैं अपने एयरटेल सिम पर कि भाई आपके सिम पर कोई Call forwarding एक्टिवेट तो नहीं है, तो बहुत ईजिली कर सकते हैं। और इसके लिए कुछ कोड की ज़रूरत पड़ती है जो कि आपकी स्क्रीन पर मैं अवेलेबल करा दूंगा। आप इनमें से कोई भी कोड यूज़ कर सकते हैं अपने Call forwarding को चेक करने के लिए। तो यहाँ पर मैं सेकंड वाला कोड यूज़ कर रहा हूँ स्टार हैश सिक्स वन हैश, और जैसे ही मैं इसे डायल करता हूँ तो डायल करने के बाद में ये कोड रन करता है एंड ये कुछ इस टाइप से एक लिस्ट जारी कर देता है जिसमें दिखाता है कि आपकी Call forwarding नहीं हो रही। लेकिन मैंने अभी आपके सामने Call forwarding को एक्टिवेट किया है। तो अब मैं पहला वाला कोड लगा के देखता हूँ तो यहाँ पर मेरे पे Call forwarding दिखाता है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Call forwarding दिखा रहा है कि मेरी इस नंबर पर Call forwarding हो रही है। तो अगर आप चेक करना चाहते हो तो ये सभी कोड अप्लाई करें। किसी में भी अगर आपकी Call forwarding इस तरीके से दिखाए एक्टिवेट दिखा रहा है किसी नंबर पे, तो उसको आप स्टॉप कर सकते हो कुछ कोड का इस्तेमाल करते हुए। देखिए कि Call forwarding कई प्रकार की होती है तो नंबर भी काफ़ी तरह के होते हैं। तो यहाँ पर अगर आप अपने फ़ोन से Call forwarding को स्टॉप करना चाहते हैं अगर आपकी एयरटेल की सिम है तो बहुत ईजिली कर सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये नंबर दिखाई दे रहे हैं, इन सभी नंबर को ट्राई कर लेना, उसके बाद में आपकी Call forwarding इरेज हो जाएगी। तो मैंने एक नंबर यहाँ पर यूज़ किया है एंड देखेंगे जैसे आप इसे डायल करेंगे तो Call forwarding इरेज सक्सेसफुली आ जाएगा। अब ऐसे ही मैं एक कोड और यूज़ करता हूँ जिससे कि मैं अपने फ़ोन से Call forwarding को स्टॉप कर पाऊँ। तो यहाँ पर मैंने ये सेकंड वाला कोड है ये लगाया, यूज़ किया और यहाँ पर भी इस तरीके से Call forwarding दिखा देगा कि आपकी स्टॉप हो चुकी है। तो ये सारे नंबर आपको यूज़ कर लेने हैं जिससे कि आप अपने एयरटेल सिम से सभी प्रकार की Call forwarding को इरेज कर पाएंगे।
तो गाइज अगर आप एयरटेल कंपनी के सिम यूज़ करते हैं तो ये कोड आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साबित हुए होंगे। तो आज की video में बस इतना ही। ऐसी और इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल video देखने के लिए अपने छोटे भाई के चैनल को सब्सक्राइब एंड video को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video के अंदर। जय हिंद, वंदे मातरम।